Hello friends, welcome to Get More Info YouTube channel. आज के वीडियो में हम फिर से 15 gk questions with answers जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं अपना पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सूरज सबसे पहले किस राज्य में निकलता है? भारत में सूर्योदय सबसे पहले किस राज्य या स्टेट में होता है? आंसर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में सबसे पहले सूर्य उदय होता है हमारे देश में। ये जो भी क्वेश्चंस मैं आपसे कर रही हूँ, अगर आपको इनके आंसर आते हैं तो आप comment कर सकते हैं। ओके, चलिए सेकंड क्वेश्चन देखेंगे। सेकंड क्वेश्चन है, सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? सूर्योदय का देश किस देश को कहा जाता है? आंसर जापान। जापान को सूर्योदय का देश कहा जाता है या प्रसिद्ध है इस नाम से। थर्ड क्वेश्चन है, भारत में अंग्रेजी शिक्षा किसने शुरू की? इसका आंसर है लॉर्ड मैकाले। लॉर्ड मैकाले ने भारत में अंग्रेजी शिक्षा शुरू की या प्रारंभ की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, flying sikkh के नाम से कौन जाना जाता है? इसका आंसर है मिल्खा सिंह। मिल्खा सिंह को आप सभी जानते होंगे, milkha singh flylilng sikkh के नाम से जाने जाते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है, भारत के किस राज्य में रेशम का सबसे अधिक उत्पादन होता है? हमारे देश में रेशम का उत्पादन होता है तो सबसे ज्यादा किस राज्य में होता है रेशम का उत्पादन? आंसर है कर्नाटक। कर्नाटक राज्य में सबसे ज्यादा रेशम का उत्पादन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल मिट्टी का रंग लाल क्यों होता है? मिट्टी अलग अलग कलर की होती हैं, आप सब जानते होंगे, काली मिट्टी, लाल मिट्टी, भूरी मिट्टी। तो लाल मिट्टी का रंग लाल क्यों होता है? इसका आंसर है लोह ऑक्साइड की प्रेजेंस के कारण, उपस्थिति के कारण लाल मिट्टी का कलर लाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सबसे बड़ी जनजाति कौन सी है? इसका आंसर है गौड़ जनजाति। गौड़ जनजाति भारत की सबसे बड़ी जनजाति है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर एट, पूर्व का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है? ईस्ट में जो एंट्री है, पूर्व का प्रवेश द्वार किसको कहा जाता है? इसका आंसर है सिंगापुर। सिंगापुर को पूर्व का प्रवेश द्वार कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन, रामाकृष्ण रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की? आंसर swami viveka nand. swami viveka nand ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। ये सभी आप सभी जानते होंगे और जो भी क्वेश्चंस के आंसर आपको आते हैं आप comment कर सकते हैं मेरे बताने से पहले, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर टेन, मानव जाति का जन्म स्थल कौन सा महाद्वीप कहलाता है? मानव जाति का जन्म स्थल कौन सा महाद्वीप कहलाता है? आंसर अफ्रीका। अफ्रीका को मानव जाति का जन्म स्थल कहा जाता है। ओके, सो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम, क्वेश्चन नंबर 11। अफ्रीका के गांधी के नाम से कौन मशहूर था? अफ्रीका के गांधी के नाम से answer Nelson Mandela. Nelson Mandela Africa के गांधी के नाम से मशहूर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकलव्य पुरस्कार कौन सा राज्य देता है? किस स्टेट में एकलव्य पुरस्कार दिया जाता है? सो, इसका आंसर है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश राज्य में एकलव्य पुरस्कार दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर 13, हरियाणा हरिकेन के नाम से कौन मशहूर है? आंसर है कपिल देव। कपिल देव हरियाणा हरिकेन के नाम से मशहूर है। कपिल देव को आप सभी जानते होंगे, क्रिकेट तो ज़्यादातर सभी को पसंद है। सो कपिल देव हरियाणा हरिकेन के नाम से फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलेरू झील कहाँ स्थित है? इसका नाम बहुत कम लोगों ने सुना होगा। कोलेरू झील कहाँ स्थित है? आंसर है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश स्टेट में कोलेरू झील स्थित है। Last question, question number 15, Lakshadweep का उच्च न्यायालय किस राज्य में स्थित है? आंसर केरल। लक्षद्वीप का उच्च न्यायालय केरल राज्य में स्थित है। सो, ये थे आज के 15 gk questions with answer. Thank you so much for watching this video. And अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और gk question या general awareness, general science या अदर किसी टॉपिक से रिलेटेड अगर आप वीडियो चाहते हैं, आप मुझे comment कर सकते हैं। Thank you.